आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone. Question is calculate the force of attraction between a proton and electron separated by a distance of 8 into 10 raised to power minus का 14 मीटर। ओके, तो यहाँ पे देखो हमें कैलकुलेट क्या करना है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन यहाँ पे हमें बताना है क्या होगा। Okay, between the proton and electron. तो यहाँ पे देखो एक हमारा यहाँ पे क्या है, proton है, तो proton पे चार्ज हमारा पॉजिटिव होता है, और यहाँ पे क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन है, और यहाँ पे इनके बीच का सेपरेशन हमें गिवन है कितना, 8 इंटू में ten raise to power minus का 14। ओके, ये जो डिस्टेंस are है यहाँ पे हमारा सेपरेशन वो गिवन है 8 इंटू में ten raise to power minus का 14। ओके, तो यहाँ पे देखो चार्ज ऑफ proton जो होता है वो होता है हमारा पॉजिटिव चार्ज 1.6 इंटू में ten raise to power minus का 19 कूलम। ओके, और जो चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो होता है माइनस का 1.6 into ten raise to power minus का 19 कूलम। ओके, तो यहाँ पे देखो एक पे हमारा पॉजिटिव चार्ज है, proton पे पॉजिटिव चार्ज होता है और इलेक्ट्रॉन पे क्या होता है हमारा नेगेटिव चार्ज होता है। ओके, तभी यहाँ पे देखो एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, ये अट्रैक्ट कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पे जो हमारा according to the Coulomb's law यहाँ पे जो फॉर्मूला होता है एफ इज इक्वल टू क्या होता है, one upon four pi epsilon naught Q one Q two और अपॉन में क्या जाएगा आर स्क्वायर। ओके, तो यहाँ पे देखो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है होगा यहाँ पे, क्योंकि एक पॉजिटिव चार्ज है और एक क्या है यहाँ पे हमारा नेगेटिव, तो दोनों एक दूसरे को क्या करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। ओके, तो सिंपली यहाँ से मैं मैग्नीट्यूड फाइंड आउट कर लूंगा। सो एफ इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, देखो one upon four pi epsilon naught. Okay, और क्यू वन क्यू टू देखो इक्वल है, बस साइन में अपोजिट है एक दूसरे के, तो सिंपली इसको मैं क्यू स्क्वायर लिख सकता हूँ और अपॉन में क्या आ जाएगा आर स्क्वायर। ओके, और one upon four pi epsilon naught क्या है यहाँ पे हमारा कांस्टेंट है इलेक्ट्रोस्टैटिक, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी यहाँ से मेरी नाइन इंटू में ten raise to power nine, और चार्ज कितना है यहाँ पे हमारा वन पॉइंट सिक्स इंटू में ten raise to power minus का नाइनटीन का होल स्क्वायर और अपॉन में आर स्क्वायर। ओके, तो सेपरेशन कितना है एट इंटू में ten raise to power minus का फोर्टीन का होल स्क्वायर। ओके, तो नाउ इसको फर्दर सोल्व करते हैं। सो एफ इज इक्वल टू क्या आ जाएगा यहाँ से देखो, यह आ जाएगा नाइन इंटू में ten raise to power nine और इंटू में यहाँ पे ये हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स इंटू में वन पॉइंट सिक्स और टेन रेज टू पावर कितना आ जाएगा माइनस का थर्टी एट ओके, और डिवाइडेड बाई एट का स्क्वायर करेंगे यहाँ से तो ये हो जाएगा सिक्सटी फोर और इंटू में टेन रेज टू पावर कितना हो जाएगा? माइनस का ट्वेंटी एट। ओके, तो यहाँ पे देखो एफ इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, इसको सोल्व करते हैं यहाँ पे, तो ये आ जाएगा देखो 1.6 इंटू में 1.6 और इंटू में 9 और डिवाइडेड बाई 64। ओके, तो यहाँ पे देखो पावर को करते हैं कंसीडर, तो यहाँ पे देखो ये कितना हो जाएगा, टेन रेज टू पावर माइनस का 28 है। ओके, तो ऊपर जाके क्या हो जाएगा, प्लस का 28 हो जाएगा और प्लस का ही 9 है यहाँ पे हमारा। ओके, तो ये हो गया 37। ओके, टेन रेज टू पावर कितना हो गया, 37 प्लस का और माइनस का कितना हो गया यहाँ पे हमारा 38। ओके, तो सिंपली माइनस वन बचेगा यहाँ पे हमारा, तो एफ इज इक्वल टू कितना आ जाएगा यहाँ पे देखो, इसको सोल्व कर लेते हैं, 1.6 मल्टीप्लाई ऑफ 1.6 और इंटू में 9, तो ये आता है यहाँ पे हमारा 23.04 और इंटू में क्या आएगा यहाँ पे हमारा माइनस का वन बच जाएगा और डिवाइडेड बाई सी फोर। ओके, तो 23.04 को अगर मैं 64 से डिवाइड करता हूँ तो ये कितना आता है यहाँ पे हमारा एफ इज इक्वल टू आता है 0.36 इंटू में टेन रेज टू पावर माइनस का वन और it can be write as F is equal to कितना आ जाएगा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन 3.6 इंटू में टेन रेज टू पावर माइनस का टू न्यूटन। ओके, तो यहाँ से हमारा जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आ रहा है proton और इलेक्ट्रॉन के बीच में, वो आ रहा है यहाँ पे हमारा 3.6 इंटू में टेन रेज टू पावर माइनस का two newton. I hope you like this video and thank you so much for watching.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।